यवतमाल जिले के दिग्रस शहर के नगरपालिका प्रशासन की लापरवाही और गंदगी फैलाने वाले चंद लोगों की गैर जिम्मेदारा हरकत से दिग्रस शहर की नगरपालिका की इमारत सार्वजनिक शौचालय में तब्दील हो चुकी है।
इस संदर्भ में INBCN news चैनल ने बीते मंगलवार को नगर पालिका में भीतर घुसकर धड़ल्ले से मूत्र विसर्जन कर रहे लोगों की खबर जारी की थी, जिसके बाद हड़बड़ा कर नींद से जागे पालिका प्रशासन ने गुरुवार 16 जून को पालिका के ग्राउंड फ्लोर की सफाई कर यहां टीन का शेड लगाया ताकि मूत्र विसर्जन कर गंदगी फैलाने के लिए आने वालों का रास्ता बंद हो और उनकी हरकत पर लगाम लगाई जा सके। इस संदर्भ में पूछे जाने पर दिग्रस पालिका के प्रभारी प्रशासक तथा दारव्हा नगर पालिका के मुख्याधिकारी धीरज गोहाड़ पाटिल ने INBCN news को फोन पर बताया कि उन्होंने INBCN की खबर को संज्ञान में लेकर यहां स्थायी रूप से टीन शेड लगाया। उन्होंने पालिका के भीतर और पालिका परिसर में गंदगी फैलाने वालों को अपनी हरकतों से बाज आने की ताकीद देते हुए आइंदा सख्ती से कार्रवाई की जाने की बात दोहराई और अपनी खबर के माध्यम से गैर जिम्मेदार हरकत को उजागर कर प्रशासन को हकीकत से रूबरू कराने के लिए जारी की गई INBCN की खबर की प्रशंसा भी की। बहरहाल इस खबर के बाद न सिर्फ पालिका के भीतर बल्कि शहर में साफ सफाई को लेकर स्थानीय पालिका प्रशासन सतर्क हो गया है। गुरुवार को शहर की सड़कों से कचरा गंदगी हटाने और सड़कों और महामार्गों की साफ सफाई दलबल सहित जेसीबी मशीनों के साथ प्रभावी रूप से शुरू है। बीसीएन न्यूज के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।